Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
सबसे बड़ा दंगल बिहार की तीनों सीटों पर NDA आगे चल रहा है, लेकिन चिंता की बात बीजेपी के लिए फूलपुर सीट जहाँ पीछे चल रही है बीजेपी, समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आगे चल रहे हैं। गोरखपुर सीट से उपेंद्र शुक्ला बीजेपी के जरूर 3000 वोट से आगे चल रहे हैं और लेकिन फूलपुर सीट पर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार इस वक्त आगे बने हुए हैं। फूलपुर सीट पर बीजेपी पीछे चल रही है और नागेंद्र समाजवादी पार्टी के आगे चल रहे हैं। तीन हजार अट्ठावन वोट से इस वक्त आगे चल रहे हैं। जो लेटेस्ट आंकड़ा जो आया है वो तीन हजार अट्ठावन वोट का है। हमारे साथ गौरव भाटिया जुड़ रहे हैं बीजेपी के, हमारे साथ पवन खेड़ा जी हैं कांग्रेस के, हमारे साथ घनश्याम तिवारी जी हैं समाजवादी पार्टी के। लेकिन गौरव जी, फूलपुर तो थोड़ी चिंता की बात जरूर है, पीछे चलना भी चाहे शुरुआती रुझान है।
नहीं किशोर जी, मैं ये कहूँगा कि हम लोग आशावादी हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि फूलपुर में भी भारतीय जनता पार्टी ही जीतेगी। अभी तो शुरुआती रुझान आ रहे हैं और जो आपने भी बताया अंतर बहुत ही कम वोटों का है, तो चाहे गोरखपुर हो चाहे फूलपुर की सीट हो, भारतीय जनता पार्टी जरूर जो है ये चुनाव जीतेगी। और साथ में अभी आपका चैनल ये भी बता रहा था कि बिहार में जो एक लोकसभा और दो विधानसभा की सीटें हैं, वहां तीनों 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 में भारतीय तीनों में भारतीय जनता पार्टी आगे है।
जी हाँ, तीनों बिहार में तीनों में आपकी पार्टी आगे चल रही है, NDA आगे चल रहा है।
तो मैं समझता हूं ये रुझान भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत अच्छे हैं और हमें पूरी उम्मीद और विश्वास है कि हम जीतेंगे। और एक बात मैं और कह दूं कि जनता बहुत समझदार होती है। जैसे समाजवादी पार्टी और बसपा ने गठबंधन किया, ये पहली बात तो ये दर्शाता है कि ये मान चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ अकेले रह के ये लोग लड़ नहीं सकते। दूसरी बात, इसमें कोई विचारधारा का मेल नहीं था, ये केवल गोंद थी सत्ता का सुख प्राप्त करने के लिए। और जो बीएसपी एसपी को गुंडों की पार्टी कहती थी और जो एसपी बसपा को भ्रष्टाचारी पार्टी कहती थी, वो दोनों आज मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं।
नहीं, वो तो अरे गौरव जी, गौरव जी वो बातें शुरू होंगी तो फिर वो नीतीश जी ने आपको क्या कहा उस वक्त और फिर वो इस वक्त आपके साथ हैं, वो तो हो ही रहा है, वो तो राजनीति में अब वो सब तो कुछ बचा ही नहीं है।
नहीं, नीतीश जी, नीतीश जी भारतीय जनता पार्टी के साथ पहले भी रहे हैं, ऐसा नहीं है, वो हमारे पुराने एलाई थे।
हाँ, पहले भी रहे हैं, फिर नहीं भी रहे हैं, और जब नहीं रहे थे तब भी कुछ बोल रहे थे, कह रहे थे ये ब्लोअर की हवा है, फिर उसी ब्लोअर में खुद ही चले गए हैं और खुद वो जीत भी रहे हैं।
मा आप खुद देखिए ना, बिहार किशोर किशोर जी, बिहार में तीनों सीटों पे भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू आगे चल रहे हैं।
बिल्कुल आगे चल रही है।
तो ये खुद में दिखाता है कि कहीं ना कहीं जनता का विश्वास आज श्री नरेंद्र मोदी जी में है, योगी आदित्यनाथ जी में है और नीतीश कुमार जी में।
पवन खेड़ा जी हमारे साथ कांग्रेस के मौजूद है। पवन जी, ये जो संकेत हैं ये आगे के लिए उतने अच्छे नहीं लग रहे हैं। फूलपुर में जरूर बीजेपी के लिए चिंता की बात है, लेकिन बिहार में जो हो रहा है वो आपके लिए चिंता की बात है।
ऐसा नहीं लगता कि इतनी जल्दी हमें कोई आ, किसी निष्कर्ष पे पहुँचना चाहिए। आ, ये एक लंबी लड़ाई होती है। विचारधारा की लड़ाई एक चुनाव से हार या जीत किसी भी नतीजे से, मुझे नहीं लगता कि विचारधारा की लड़ाई को कोई पूर्ण विराम कभी भी लगता है। ये अर्धविराम की लड़ाई होती है और ज्यों ज्यों कोई पार्टी हारती, भले वो भाजपा हो, मैं उनकी भी हार नहीं मानूँगा अगर वो हारेंगे, क्योंकि वो भी एक विचारधारा है, वो भी लड़ेंगे और सबका एक हक है, अधिकार है कि अपने अपने विचारधारा के लिए लड़ाई लड़े।
नहीं नहीं, जो ये गणित, मैं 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 गणित और गणित तो है ना, देखिए चुनाव में गणित तो है, ये तो आप, आप भी मानेंगे, सब मानते ही हैं। वो गणित जो है वो बैठ नहीं, जिस तरह से बैठाया जा रहा है वो बैठ नहीं रहा है, वो इस तरह से नहीं बैठ रहा है। अगर विचारधारा की लड़ाई के लिए चुनाव तो जीतना पड़ेगा ना।
देखिए, गणित से भी ज्यादा कभी केमिस्ट्री काम करती है और जब केमिस्ट्री काम कर जाती है तो हमने तो देखा है कि राजनारायण जैसे लोगों ने भी इंदिरा गांधी जैसी शख्सियत को हराया है। तो वो ये मैं इस गणित को ज्यादा गंभीरता से नहीं लेता, बनिस्पत इससे कि कब केमिस्ट्री क्लिक कर जाए, कब कम्युनिकेशन से हम लोगों को समझा पाएं कि हम क्या बोल रहे हैं और किस किस विचारधारा के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और कितनी बड़ी लड़ाई है। जब हम इसमें कामयाब हो जाते हैं तो फिर जनता एक मिनट नहीं लगाती बड़े से बड़े शख्सियत को हराने में।
यहाँ इस वक्त फूलपुर लोकसभा सीट से जरूर उस लिहाज से कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं जो बीजेपी को चुनौती वाली बात समझ में आती है, क्योंकि समाजवादी पार्टी के नागेंद्र सिंह जो हैं वो चौबीस हजार चार सौ साठ वोट उनको मिले हैं पहले राउंड में और दूसरे राउंड के बाद तक, और बीजेपी 21,402 वोट पर है, यानी ये चार तीन हजार वोट लगभग का, तीन हजार अट्ठावन वोट का जो है ये अभी लीड उन्होंने बनाई हुई है समाजवादी पार्टी ने। और ऑब्वियसली जाहिर सी बात है समाजवादी पार्टी यही चाहेगी कि या यही मानेगी कि ये लीड आगे बढ़ती चली जाए, और बीजेपी यही कहेगी कि अभी नहीं, अभी तो और भी राउंड होने बाकी हैं। लेकिन मैं फिर गौरव जी आपके पास आऊँगा, ये दो राउंड के बाद भी जो ये स्थिति है, ये फूलपुर जैसी सीट पे होना तो चिंता की बात है। जो उप मुख्यमंत्री यहाँ से आए आपके, पिछली बार तिरपन प्रतिशत आपको वोट मिला, वहाँ पर आपको चुनौती तो मिल रही है। तो बी, ये एसपी और बीएसपी जब मिल जाते हैं, और आप तो जानते ही हैं आप एसपी में खुद रहे हैं, तो वोट जो है वो काफी ऐसा हो सकता है जो बीजेपी को चुनौती दे सके।
नहीं, देखिए किशोर जी, मैं समझता हूँ कि अगर जो है जो बात आप कह रहे हो उसमें सत्यता होती तो गोरखपुर में भी जो है हमारा प्रत्याशी आगे है, वो आगे ना होता। ये कोई सिंपल अरिथमेटिक नहीं होती कि एक पार्टी और दूसरी पार्टी का मिलन हुआ और टोटल कर दिए आपने वोट। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, उत्तर प्रदेश में 2017 के चुनाव में राहुल गांधी ने पहले तो नारा दिया 27 साल यूपी बिहार, फिर यू टर्न मारा और साइकिल पे जाके बैठ गए थे। और कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का क्या हाल हुआ उत्तर प्रदेश में हम सबने देखा। पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, तो इसलिए अभी भी हम लोग का जो विश्वास है ये अटल है, अडिग है। हमारा ये मानना है कि अभी तो दो राउंड पूरे हुए हैं, जैसा आपका चैनल दिखा रहा है।
नहीं तो आप, आप मानते हैं कि कांग्रेस के समाजवादी पार्टी के साथ जाने से समाजवादी पार्टी को नुकसान हुआ?
मेरा मानना स्पष्ट है कि जो भी नेता होता है पार्टी का, जैसे भारतीय जनता पार्टी के पास केंद्र में नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व है और प्रदेश में जो है योगी आदित्यनाथ जी का है, जनता का विश्वास है इसमें, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा का विश्वास है। अगर आप यू टर्न लेते रहेंगे तो आपकी विश्वसनीयता क्या रहेगी? अगर आपको यही नहीं पता कि आपकी विचारधारा क्या है, आप लोग हाथ केवल सत्ता के सुख के लिए मिलाएँगे तो जनता भी ये सब देखती है। और इसीलिए आप अभी इंतजार करिए, आप देखेंगे कि चाहे गोरखपुर हो और चाहे फूलपुर हो, हम दोनों सीटें जीतेंगे।
पर गौरव जी गौरव जी, आप तो खुद समाजवादी पार्टी से बीजेपी में आए हैं, आप बोल रहे हैं कि आप यू टर्न लेंगे तो जनता क्या कहेगी?
अररिया में हम लोग आगे।
आप तो खुद एक पार्टी से दूसरी पार्टी में आए हैं।
हाँ, मैं मैं बता दूँ आपको, बिल्कुल किशोर, किशोर जी, मैं आया हूँ, ये सत्य बात है।
अच्छा लगता है गौरव भाटिया जी के मुँह से यू टर्न की बातें सुनते हुए।
और इसकी वजह भी है कि जब समाजवादी पार्टी में मैंने देखा तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है, मुजफ्फरनगर दंगों की बात आप करिए तो वहाँ मुसलमानों और हिंदुओं में भी भेदभाव किया जा रहा है और जो वंशवाद है उसके मैं खिलाफ था। मुझे नरेंद्र मोदी जी का और अमित शाह जी का नेतृत्व ठीक लगा, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा सबका साथ सबका विकास ठीक लगी, इसलिए मैं आया हूं।
अच्छा ठीक किया चले आए, कोई बात
मुझे गर्व है कि मैंने पार्टी बदली, जो
नहीं नहीं ठीक है।
नहीं नहीं, मैं मैं आपसे ये नहीं पूछ रहा कि आप क्यों पार्टी में आए, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मैं जो आपने क्रेडिबिलिटी की बात की, पवन जी को मैं कुछ कहूँ?
कि समाजवादी पार्टी की नीतियों से मैं सहमत नहीं था। तो मैं, मैं इसीलिए आपका उत्तर दे रहा हूं, मैं आपका इसीलिए उत्तर दे रहा हूं।
प, प, पवन पव,
मेरी पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने यूटर्न नहीं किया, भारतीय जनता पार्टी जो है वो अडिग अटल अपनी विचारधारा पे खड़ी रही है।
नहीं नहीं ठीक किया चले आए यार।
पवन जी, पवन जी कुछ कहना चाह रहे थे?
जी। जी, मैं यही कहना चाह रहा था, आपने तो किशोर जी खुद ही कह दिया, लेकिन बड़े काबिल वकील हैं मेरे मित्र गौरव भाटिया जी, बड़ा अच्छा लग रहा था यू टर्न की बातें कर रहे थे और कह रहे थे कि सत्ता के लिए हाथ मिलाया। मैं क्या कहूँ, आपने तो सब कुछ कह ही दिया किशोर जी। और देखिए, विचारधारा की जहाँ तक बात है तो कोई डायमेट्रिकली ऑपोजिट विचारधारा में जाकर शामिल हो जाए और फिर हमें कहे कि आपने यू टर्न ले लिया, तो इससे बढ़िया बड़, बड़ा हास्यास्पद बात तो क्या हो सकती है। खैर छोड़िए, मैं गौरव भाटिया जी के लिए निजी टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, उनकी अपनी एम्बिशन रही होगी, उसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है, सब अपने अपने निर्णय लेते हैं।
हाँ, पूरी टिप्पणी करने के बाद आप निजी टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे। और मैं आपको एक जानकारी पवन जी और दे दूँ, मैंने चुनाव जब हो रहे थे उससे पहले भारतीय जनता पार्टी, मैं आपको बता दूँ, समाजवादी पार्टी से रिजाइन मैंने चुनाव के पहले कर दिया था।
नहीं नहीं नहीं, मैं आपके, क्योंकि आपने राहुल गांधी के लिए यू टर्न बोला तो मुझे लगा कि आपको याद दिला दूँ कि उसी लगभग उसी चुनाव में आपने जो एक इतना बड़ा, इतना डायमेट्रिकली ऑपोजिट यू टर्न लिया, उसको भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता।
हाँ, जो राहुल गांधी ने जो 27 साल यूपी बेहाल कहा, आप उस पर बात करिए।
कम से कम आप राहुल गांधी के यू टर्न से पहले तो सोच लेते। अरे आप तो सोच के बोलो, ये बात एंकर बोल सकते हैं, आप नहीं बोल सकते क्योंकि you have no moral right to say it.
अगर आप मेरी तुलना राहुल गांधी से कर रहे हैं तो बात अलग है। आपके वरिष्ठ नेता Rahul Gandhi ने यूपी में यू टर्न लिया कि नहीं लिया, आप बताइए।
You have lost the moral right to talk about वंशवाद। मैं आपको बताता हूँ, आप वंशवाद के खिलाफ बात करते हैं तो यूपी में आप राजनाथ जी के सुपुत्र के खिलाफ हैं, आप कल्याण सिंह जी के सुपुत्र के भी खिलाफ होंगे।
जाके साइकिल के कैरियर पे बैठ गए तो क्या उत्तर प्रदेश की जनता ने आपको जवाब नहीं दिया?
आप वंशवाद के खिलाफ सिलेक्टिवली नहीं हो सकते। कह दीजिए यहाँ नेशनल नेटवर्क पे कि आप राजनाथ सिंह जी के सुपुत्र के खिलाफ हैं, कल्याण सिंह जी के सुपुत्र के खिलाफ हैं, सिद्धार्थनाथ सिंह के खिलाफ हैं।
नहीं, हाँ, देखिए ऐसा है, आप कांग्रेस पार्टी में
बोलिए, आप वंशवाद के खिलाफ बोलना है खुलकर बोलिए।
ये सिलेक्टिव बात मत करिए।
पार्टी अध्यक्ष कौन एक परिवार से बनता है?
आप एक्सपोज हो जाते हैं जब आप सिलेक्टिवली यू टर्न की बात करते हैं, सिलेक्टिवली वंशवाद की बात करते हैं, सिलेक्टिवली आइडियोलॉजी की बात करते हैं।
पार्टी की कमान किसके हाथ में रहती है? आप ये बताइए, सेलेक्टिवली कहां है? राहुल गांधी में ऐसी क्या योग्यता है, आप बताइए।
Show some commitment, please show some commitment.
तीस चुनाव हराने के बाद राहुल गांधी जो है अध्यक्ष बन जाते हैं, उनका उनका क्या ऐसी योग्यता है?
अपनी कमिटमेंट दिखाइए। आपकी कमिटमेंट से हम हम एग्री करें या ना करें वो अलग बात है, लेकिन कम से कम आप वंशवाद की बात, आप यू टर्न की बात करने से पहले एक मिनट सोच तो लेते।
खैर, मैं आपको इस सवाल के साथ छोड़ दूंगा, आप आज चिंतन करें, बहुत अच्छा है, ना करें तो हमें तो इससे फायदा ही है कि राहुल गांधी कमान संभाले रखे कांग्रेस की।
बिना बिना आत्ममंथन किए इस तरह की बड़ी बड़ी बातें करना टीवी पर शोभा नहीं देता, कोर्ट में चल जाता होगा, नेशनल नेटवर्क पे लोग देख रहे होते हैं आपको।
आज मेरा मेरा कहना यह है, कांग्रेस का स्टेक क्या है आज के उपचुनाव में, आप बताइए।
ये अच्छी बात नहीं है गौरव भाटिया जी, ये अच्छी बात नहीं है।
कांग्रेस कहां खड़ी है फूलपुर में, आप बताइए ना।
आप या तो खुलकर बोलिए कि आप खिलाफ हैं राजनाथ सिंह जी के सुपुत्र के राजनीति में आने, आप खुलकर बोलिए कि कल्याण सिंह जी के सुपुत्र को पद क्यों मिला, आप खुलकर बोलिए कि बीजेपी में दुष्यंत सिंह क्यों सांसद हैं, आप खुलकर
आप बताइए गोरखपुर में कांग्रेस के कितने वोट आ रहे हैं? अरे आप आज की जो चर्चा है ना पवन जी, बताइए फूलपुर और गोरखपुर में
ये
बोलिए कि
किशोर जी एक
पवन जी
क्यों रमन
बार कांग्रेस को कितने वोट मिल
पवन जी
सिंह के सुपुत्र सांसद हैं, आप खुलकर बोलिए क्यों शिवराज सिंह चौहान के
रहे हैं ये भी दिखा दीजिए। पवन खेड़ा को वही मेरा जवाब है।
पवन जी पवन जी एक बात
परिवार के सब लोग अब राजनीति में
नहीं नहीं, आप इधर उधर
देखिए
आना आने के लिए
मत जाइए,
पवन जी
लालायत हैं और बेटा ऑलरेडी
भटकिए मत।
पवन जी
आप कांग्रेस को कितने वोट मिल रहे
राजनीति में। तो आप इस तरह से इस तरह से मत आप
गौरव जी एक मिनट,
हैं ये दिखा
सिलेक्टिव बात कीजिए,
पवन जी
दीजिए आज अपने
जनता
पवन जी आज
चैनल पे।
सब देख रही है, जनता को सब सुनाई दे रहा है और जनता भले मूर्ख हो उसको समझ में भी आता है और वो सही वक्त पे अपना निर्णय भी देता
आज की अगर बात जो गौरव बात करें उसमें मैं भी यही जोड़ना चाहूंगा कि आज की अगर बात करें तो यही समझ में नहीं आ रहा कि आप चुनाव आपने लड़ा क्यों, जब एसपी और बीएसपी साथ थे। अगर आपको बीजेपी के खिलाफ जो ताकतें हैं उनको मजबूत करना था तो आपको भी मजबूत कर देना चाहिए था उनको।
आप पूछे ना कितने कितने वोट आ रहे हैं कांग्रेस के। किशोर अपने स्क्रीन पे दिखाइए, पवन खेड़ा का जवाब यही है आज।
आपने लड़ा अपनी ताकत दिखाने के लिए कि हम कितना कितने यहां पर वोट ले ला सकते हैं। उस ताकत दिखाने में आप बीजेपी के विरोध में जो पार्टियां हैं उन्हीं को तो नुकसान पहुंचा रहे हैं।
है। जी नहीं जी, ताकत दिखाने की इसमें कोई ताकत देने की इसमें कोई बात नहीं होती। अलग अलग चुनाव की अलग अलग परिप्रेक्ष्य होते हैं, कॉन्टेक्स्ट होता है, हर चुनाव का एक अलग कॉन्टेक्स्ट होता है। ताकत दिखाने के लिए चुनाव नहीं लड़ा जाता, सिर्फ अपनी विचारधारा को स्पष्ट तौर पे लोगों तक पहुंचाने के लिए चुनाव एक बहुत बड़ा जरिया हो जाता है। टीवी डिबेट्स एक जरिया है, लेकिन चुनाव और, और बड़ा जरिया है। तो मैं नहीं मानता कि कोई शक्ति प्रदर्शन हो रहा है।
नहीं, पर अभी तक तो जी जी रा, जी रामकृपाल जी आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं पवन जी।
जी जी
पवन जी, मैं केवल अभी आपने सिद्धांत की बात की तो मैं पूछ रहा हूं कि वो कौन सा सिद्धांत है जब उत्तर प्रदेश में आप मुलायम और मायावती को हराना चाह रहे हैं, उनके खिलाफ लड़ रहे हैं, और बिहार में लालू यादव को जिताना चाह रहे हैं। ये सैद्धांतिक है क्या लड़ाई या अभी शुद्ध रूप से गैर सिद्धांत विहीन स्ट्रेटजी है ये?
पहली बात रामकृपाल जी, पहली बात तो शायद आपने मेरी बात सुनी नहीं, शायद आपने सुना नहीं मेरी बात। मैं गौरव भाटिया जब सिलेक्टिवली सिद्धांत की बात कर रहे थे तो मैं बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा रहा था। मैं सिद्धांत की बात करके ढोंग, मैं माफ कीजिएगा, मैं कम से कम ऐसा व्यक्ति नहीं हूं कि नेशनल नेटवर्क पे आके ढोंग दिखाऊं, बिल्कुल गलत है ये। मैं गौरव भाटिया जी पर प्रश्न चिन्ह लगा रहा था कि आप सिलेक्टिवली वंशवाद के खिलाफ हैं, आप सिलेक्टिवली यू टर्न के खिलाफ हैं। मेरी बात सिर्फ उस परिप्रेक्ष्य में थी, उम्मीद करता हूं आपको बात समझ में आई होगी।
ठीक है, ठीक।
नहीं नहीं, मैं मैं मेरा सवाल पवन जी सिर्फ इतना कि आप कह रहे हैं हर हर चुनाव का एक कॉन्टेक्स्ट होता है, जो गौरव जी ने बात की उस पर मैं अभी आगे बढ़ना चाहूंगा कि यहां पे क्या कॉन्टेक्स्ट था, यहां क्या कॉन्टेक्स्ट था, आप आपका रोल क्या था गोरखपुर और फूलपुर में?
यहां पर
आपको भी मालूम है, जानते हैं, दिख भी रहा है कि आप सीट जीतने वाले तो थे नहीं और एसपी को बीएसपी ने समर्थन दे भी दिया था। आप आप कह रहे हैं कि हम अपने विचार रखते हैं, विचार अभी तक कांग्रेस की तरफ से यही रखा जा रहा है कि बीजेपी को चुनौती देनी है, तो वो चुनौती आपने ही क्यों कमजोर कर दी?
देखिए, एक तो अगर हम सब इकट्ठे होते हैं तो आपत्ति ये होती है कि मोदी जी सेंट्रल पोल बन गए हैं भारतीय राजनीति के और तमाम लोग एंटी मोदी फोर्सेस हैं, ऐसा नहीं होता है।
जी आपत्ति नहीं होती, वो एक कमेंट होता है, वो भी करते हैं हम।
हमारे वर्कर्स की, हमारे काडर की एक डिमांड थी, मेरी बात मेरी बात समाप्त हो जाए।
हम्म हम्म।
हमारे काडर की और हमारे स्टेट यूनिट की एक डिमांड थी कि नहीं, हमें ये चुनाव लड़ना चाहिए और इस पार्टी में एक एक लोकतांत्रिक परंपरा है कि अगर स्टेट यूनिट असर्ट करता है कि नहीं, हमें इसमें लड़ना चाहिए, हम चाहते हैं कि इसमें हम चुनाव लड़ें, नतीजा जो भी हो, तो हमने उनकी बात समझी, सुनी, केंद्र केंद्रीय लीडरशिप ने उनकी बात सुनी और उनको बात उनकी स्वीकार की। इसमें इसका कॉन्टेक्स्ट बड़ा स्पष्ट है।
मैं रुक रहा हूँ आपको क्योंकि केशव मौर्य जी क्या बोल रहे हैं वो सुन लेते हैं। फूलपुर में पीछे चल रही है बीजेपी, उनका क्या कहना है सुनते हैं।
भ्रष्टाचार मुक्त शासन देंगे। भी उसमें यह एक कदम है कि ऐसे भ्रष्टाचारी जो देश के बाहर जा कर के देश के साथ दुनिया भर के समझौते कर जाते थे, रुपए लेकर के भाग जाते थे, उन लोगों पर हम हर परिस्थिति में रोक लगाएँगे।
केशव मौर्य जी के पास के पास हम जाएँगे, उनकी उन, वो क्या कह रहे हैं इस वक्त फूलपुर में जो बीजेपी पीछे चल रही है। खैर फिलहाल जब तक वो कनेक्शन होता है तब तक आपको बता दें कि बिहार की तीनों सीटों पर NDA आगे चल रही है, वो एक बड़ी खबर। घनश्याम जी भी हमारे साथ यहाँ पर लगातार बने हुए हैं, उधर बिहार से हमारे साथ निहोरा यादव जी बने हुए हैं। निहोरा जी, आप जो शुरू में कह रहे थे कि शुरुआती हैं, आगे देखिए NDA आगे चलेगा, वो बात तो आपकी सही लग रही है। क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि अररिया में ये लीड लेने में कामयाब हो रहे हैं आप, जबकि वो तो तस्लीमुद्दीन साहब की सीट थी, उनके बेटे भी खड़े थे?
नहीं, सबसे बड़ी बात है कि जनता की बड़ी बात है कि जनता की ओपिनियन चुनाव लड़ने के लिए जेडीयू से इस्तीफा दे करके आरजेडी में जाना वहाँ के मतदाताओं को ख़राब लगा, क्योंकि जिसके टिकट पर दल में जीते और उसको इस्तीफा देकर वो चले गए आरजेडी में चुनाव लड़ने के ख्याल से। दूसरी बात कि मतदाता समझती है कि इनको जिताने से उस क्षेत्र का कोई लाभ होने वाला नहीं है। नीतीश कुमार ही ऐसे और NDA ही ऐसा पार्टी है जो बिहार में विकास किया और आने वाले दिनों में भी विकास करेगा, इसलिए सवाल ही नहीं उठता है कि इन अररिया से आरजेडी जीतेगा।
यहाँ भी फिलहाल तो बीजेपी आगे चल रही है, बीजेपी के प्रदीप सिंह 3780 वोट से आगे चल रहे हैं। उधर गोरखपुर लोकसभा सीट से 4688 वोट से आगे हो गए हैं उपेंद्र शुक्ल बीजेपी के, प्रवीण निषाद एसपी के पीछे चल रहे हैं। घनश्याम तिवारी जी हमारे साथ बने हुए हैं, गौरव भाटिया हमारे साथ बने हुए हैं, पवन खेड़ा हमारे साथ बने हुए हैं। घनश्याम जी, ये गोरखपुर में बीएसपी के साथ के बाद भी चुनौती नहीं दे पा रहे हैं आप?
देखिए, हम बिल्कुल चुनौती में है। आप देखिए, योगी आदित्यनाथ जी को पाँच लाख से ज्यादा वोट मिले इस पूरे पूरे एक साल में।
नहीं, मैं मैं कह रहा हूं चुनाव में सेकंड आना चुनौती नहीं है ना।
सुनिए, मेरी बात सुनिए, देखिए मैं आधे मैं आधे घंटे बाद बोल रहा हूँ तो मुझे कुछ बोलने का मौका दीजिए। पाँच लाख से ज्यादा वोट मिले, लगभग पूरे पूरे साल योगी आदित्यनाथ जी ने गोरखपुर में डेरा डेरा जमाए रखा, बीसियों सभाएं की, इसके बाद अगर अगर उनको ऐसी टक्कर मिल रही है जहां प्रशासन उनके साथ है फिर भी उनको ऐसी टक्कर मिल रही है, तो सवाल सीधे खड़ा होता है कि कब तक पब्लिक को, को केवल आप मारा, माला फेर के लोगों का, का दिल बहलाते रहेंगे। जो इस पूरे चुनाव में नरेंद्र मोदी जी की कहीं चर्चा नहीं हो रही है। 2014 में नमो का मतलब होता था नरेंद्र मोदी, 2019 में नमो का मतलब होता है नरेश अग्रवाल और नीरव मोदी, मिला लीजिए तो नमो होता है। जो गौरव भाटिया कह रहे थे, आज नरेश अग्रवाल जी ने जब वो, वो बयान दिया था, शर्मनाक बयान दिया था, तो उसके बाद गौरव भाटिया ने स्वयं जाके उन्हें फूल दिया था, उन्हें उन्हें फूल दिया था।
नहीं अब, अब मैं अब, अब ये तो
तो वो, वो गौरव भाटिया उनके बयान की तारीफ करते हुए फूल दे रहे थे, उसकी निंदा नहीं की थी। तो भारतीय जनता पार्टी जो सिद्धांत विहीन राजनीति कर रही है, साम दाम दंड भेद सत्यमेव जयते,
अरे यही वाले, मैंने अगर आप नरेश अग्रवाल पे जाएंगे तो यही वाले यही वाले और इसी तरह के बयान आपके साथ रहते वो देते रहे लगातार।
बिल्कुल उसकी आलोचना कीजिए, मैं उसका स्वागत करता हूं, मैं, मैं, मैं उसका स्वागत करता हूं, आप उसकी आलोचना कीजिए।
आप फूल क्या मालाएं पहना रहे थे उनको?
लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी के हेडक्वार्टर में एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर बैठा रहता है और मुस्कुराता रहता है, संबित पात्रा बैठे रहते हैं, गौरव गौरव भाटिया गौरव भाटिया फूल देते
अरे तो उसे वोट का फ़र्क पड़ा यार। नहीं नहीं,
नहीं
हैं और पूरी पार्टी
गोरखपुर
वैसे भी ये बहस देखिए
सोई रहती है जब तक सुषमा स्वराज नहीं जगती है, तो ये बताता है कि,
गोरखपुर के वोट का उससे
रामकृपाल जी।
कि नरेश
क्या?
नहीं, देखिए
अग्रवाल और नीरव मोदी मिला के नमो बनते हैं। गोरखपुर पे आइए और फूलपुर पे आइए।
सीधी बात है।
फूलपुर में अगर अतीक अहमद की अ, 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 अगर अतीक की की सहायता लेने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी हार रही है, तो उनकी केवल केवल वो राजनीतिक हार नहीं है, वो उनकी नैतिक हार भी है कि एक एक व्यक्ति जो जेल में बंद है, अपराधी है, उसका सहयोग ले, लेकर के भी आप हार रहे हैं, यानी जनता आपको पूरी तरीके से नकार रही है। आखिरी बात कहूंगा, चाहे वो गोरखपुर हो या फूलपुर हो, दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी के वोटर उदासीन रहे हैं।
जी गौरव जी,
क्या बात है कि जहां से आप मुख्यमंत्री बनाते हैं, उप मुख्यमंत्री बनाते हैं, वहां पे आपका वोटर आपके लिए वोट देने तक नहीं जाता है। कुछ तो है जो आपने काम नहीं किया है जो वोटर आपको संदेश देना चाहता है।
गौरव गौरव जी, गौरव गौरव कुछ कहना चाह रहे
देखिए, घनश्याम नए नए समाजवादी पार्टी में आए हैं, शायद इनको जानकारी ना हो, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि किस तरह के बयान बसपा और सपा ने एक दूसरे के खिलाफ दिए और आज वो एक होकर चुनाव लड़ते हैं। तो जो बात मैंने पहले कही थी, एक चीज स्पष्ट है, भारतीय जनता पार्टी की टक्कर चाहे कांग्रेस हो, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, अकेले नहीं कर सकती है। और दूसरी बात मैं कहूंगा, आपत्तिजनक बयान की बात कर रहे हैं तो आजम खां हैं और भी कई नेता हैं, अखिलेश यादव ने कई आपत्तिजनक बयान दिए, उनके खिलाफ आपने कुछ नहीं किया।
आप तो फूल दे रहे थे,
लेकिन आज जो चर्चा है वो बाय इलेक्शन पे है।
आप तो उसकी खुशी में फूल दे रहे थे।
मैं बाय, चिल्लाइए मत घनश्याम, बीच में मैं नहीं बोला था, मैं बायपोल, मैं बायपोल पे चर्चा करने आया हूं और आज मैं बायपोल पे ही फोकस रखना चाहता हूं।
मैं चिल्ला नहीं रहा, बता रहा हूं।
मैं एक चीज स्पष्ट कर दूं कि देखिए, जनता का रुख किस तरफ है, जनता का विश्वास किस तरफ है, वो स्पष्ट होता है। गोरखपुर में हम आगे हैं, अगर आप बिहार में देखें तीनों सीटों पे हम आगे चल रहे हैं। और जैसा मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी का यह विश्वास है जो अटल है कि फूलपुर में भी हम ही जीतेंगे। और जब हम चर्चा शाम को करेंगे या दोपहर में करेंगे तब मैं जरूर सवाल उठाऊंगा, चाहे वो घनश्याम हो, चाहे वो कांग्रेस के प्रवक्ता हो।
तो फूल फूलपुर में
और ये जो यू टर्न, यू टर्न मारने की राजनीति है पार्टियों की, मैं फिर बोल दूं, पार्टियों की जो यू टर्न मारने की राजनीति है, समाजवादी पार्टी कांग्रेस को कोसती थी, यूपी का चुनाव मिलके लड़ा, क्या हाल हुआ?
फिर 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 मुस्कुरा रहे हैं पवन जी।
जनता का रिपोर्ट कार्ड भारतीय जनता पार्टी के हक में आया।
मैं गौरव जी, मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना होगा, मैं लौटूंगा इस पर। आप जिसको यू टर्न करें वो उसको कौन सा टर्न करें, फिलहाल अभी जो चुनाव जो टर्न ले रहे हैं उस पर हम बात कर लें।
फूलपुर में कमल का फूल खिलेगा ये आप उम्मीद जता रहे हैं, लेकिन फिलहाल पीछे चल रहा है और ये बीजेपी के लिए शायद अच्छी खबर नहीं, बल्कि बिहार, जबकि बिहार में तो काफी अच्छी खबर आ रही है, तीनों सीटों पर NDA आगे चल रही है। छोटी सी ब्रेक के बाद हम लौट रहे हैं।